तो देखिए फ्रेंज आज हम लोग बनाएंगे यह मसालीदार बेंगन जो कि खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है तो फिर चलिए देरी ना करते हुए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखिए मैंने यहां पर यह बड़ा सा इसका बेंगन ले लिया है अभी इसको हम कट करेंगे इसको हमें ज्यादा छोटा छोटा नहीं करना है चार पीस में कट करेंगे मैं इसको इतना बड़ा बड़ा ही रखोंगी आप चाहें तो इसको दूसरे सेथ में भी कट कर सकते हैं तो देखिए हमने इसको अच्छे से धो लिया है तो चलिए अब हम इसमें मसाले डालेंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर थोड़ा सा जीरा पाउडर थोड़ा सा धनिया पाउडर थोड़ा सा कस्मेरी रचिली पाउडर और यह थोड़ा सा गरम मसाला और यह नमक स्वाद अनुसर देखिए अब इस मसाले को बेंगन में अच्छे तरह से हम कोट कर लेंगे तक यह जो मसाला है बेंगन में अच्छे से कोट हो जाए अब हम इसको सेलो फ्राइ करेंगे पेन हमारा गरम हो घया है अब भी हम इसमें पेल डालेंगे मैं यहाँ पर सर्फों का तेल यूज कर रहे हूं आप कोई भी खाने का तेल यूज कर सकते हिं क्योंकि सरसो के तेल में उसका जो स्वाध है वह बहुत ही अच्छा आता है तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है अभी हमने जो मेरिनेट किये हुए बेंगर रखे ते उसको हम इसमें डालेंगे हम इसको आगे पीछे करके इसको अच्छे से हम पलट पलट कर सिखेंगे अच्छे तरह से इनको हम प्राइ करेंगे याद रखिए हमें इसको धीनी आच में पकाना है हम इसको आगे पीछे करके इसी तरह से पकाएंगे जब तक ये बेंगर हमारा पुरा अच्छे से कपलें जाता है यह हमारा जो बेंगर ने यह कितना बड़ी हाथ तरिके से पुरा पख गया है तो फिट चलिए दोस्तों अब हम इसको गर्मा गरम सर्प करतें और यह देखने में भी बहुत ही सुन्दर लग रहा है फ्रेंड्स आप लोग भी इसे घर पर जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरा आज का ये वीडियो के सा लगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल में न्यू है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो फीड जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो मैं आप सभी लोगों से मिलूँगी मेरे एक न्यू वीडियो में न्यू रेसिपि के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर